हाय फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ टमाटर के बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी चिप्स, जो कि हम घर पे बना के तैयार करेंगे, बिल्कुल बाज़ार जैसे, बहुत ही ज़्यादा मसालेदार। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ पे चिप्स बनाने के लिए मैंने ले लिए हैं छः टमाटर। आप कम भी कर सकते हो इससे, चार टमाटर ले सकते हो। मैंने छः टमाटर ले लिए हैं यहाँ पे। तो अभी इसको हम सबसे पहले ये देखिए छोटा छोटा कट कर लेंगे, इस तरह से मैं काट लूँगी इसको, क्योंकि इसे हमें ग्राइंड करना है। अगर आपके पास मिक्सर नहीं है तो आप इसको कद्दूकस कर सकते हो, उसमें भी बिल्कुल अच्छे से मिक्सर का काम करेगा और कद्दूकस में ग्राइंड कर सकते हो इसको। तो यहाँ पे मैंने मिक्सी में डाल लिया है और इसको बिना पानी के, पानी नहीं डालना है इसमें हमें बिल्कुल भी, ऐसे ही पीसना है क्योंकि टमाटर में बहुत पानी होता है। तो यहाँ पे मैंने इसको पीस लिया है, ये देखिए। अभी मैं इसको सबसे पहले छान लूँगी। तो छानना ये बहुत ज़रूरी होता है। तो अगर आप कद्दूकस कर रहे हो तो तब भी छानना बहुत ज़रूरी होता है। तो आप इसको छान लीजिए। यहाँ पे ही देखिए पूरा जो मोटा मोटा है इसके बीज वगैरह वो सब बाहर रह जाएंगे और बाकी का पल्प इसका टमाटर का हमें मिलेगा। तो ये देखिए मैंने सारा छान लिया है यहाँ पे चम्मच से अच्छे से। तो ये देखिए एकदम स्मूथ सा बहुत ही अच्छा टमाटो प्यूरी तैयार हो गई है। तो यहाँ पे मैं इसमें डाल दूंगी एक चम्मच भर के नमक, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। तो बस अभी तो फ़िलहाल इतने ही मसाले इसमें जाएंगे। बाद में चिप्स के लिए हम एक बहुत ही बढ़िया सा टेस्टी मसाला तैयार करेंगे। तो अभी इसमें यहाँ पे मैंने मिक्स कर लिया है इसको। इसमें मैं डाल दूँगी gehun Ka aata. तो आटे का यहाँ पे हमें कोई नापना नहीं है कि कितना आटा डालना है। जितने आटे की हमें इसमें ज़रूरत होगी आटा गूंदने के लिए अच्छा सा, उतना आटा हम इसमें मिक्स कर लेंगे। तो इसका आटा हमें लगाना है यहाँ पे पूरियों से भी थोड़ा सा टाइट आटा रखना है एकदम, जैसे रोटियों से ज़्यादा हम पूरियों के लिए थोड़ा टाइट आटा रखते हैं, तो इसके लिए पूरियों से भी ज़्यादा हमें टाइट आटा रखना है, एकदम सख्त आटा रखना है। तो मैंने इसमें और आटा डाल लिया है और अभी मैं हाथ से अच्छे से इसको, जैसे हम रोटी का आटा गूंदते हैं उसी तरह से इसका आटा लगा के तैयार करना है। तो बस यहाँ पे देखिए जब तक एक अच्छा सा टाइट सा डो नहीं बन जाता तब तक इसमें मैंने ये आटा और मिक्स कर लिया है, क्योंकि इसका आटा हमें बहुत ज़्यादा सख्त लगाना है। ये देखिए यहाँ पे कितना टाइट है आप देख सकते हो, क्योंकि इसके चिप्स बनाने हैं हमने। तो अगर हम पतला आटा रखेंगे तो ये बिल्कुल भी कुरकुरे नहीं बनेंगे, बहुत ही एकदम क्रिस्पी नहीं बनेंगे, इसलिए इसका आटा हमें टाइट रखना है। तो एक चम्मच थोड़ा सा मैंने इसमें तेल ले लिया है और तेल डाल के मैं इसको यहाँ पे अच्छे से स्मूथ कर रही हूँ बढ़िया से आटे को।
तो बस यहाँ पे देखिए आटा हमारा लग के तैयार हो चुका है। तो अभी मैं इसको रख दूँगी और 10-15 मिनट के लिए इसको थोड़ा रेस्ट देंगे हम, जिससे 10-15 मिनट आटा रखने के बाद में थोड़ा अच्छा सॉफ्ट हो जाता है। तो बस ये देखिए 15 मिनट के बाद में मैंने इसको फिर से देख रही हूँ मैं, तो थोड़ा सा एक बार फिर से हम मसल लेते हैं इसको हल्का सा। और आपको पता ही है कि आटा थोड़ी देर 10-15 मिनट रखने के बाद में बहुत ही अच्छा हो जाता है सॉफ्ट सा। तो आटा हमारा यहाँ पे बढ़िया लग चुका है। अभी ये देखिए जिस तरह की हम बड़ी रोटी एक बना के तैयार करेंगे, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा बड़ा पोर्शन लिया है आटे का और पेड़ा बना लिया है। तो बेलन पे थोड़ा सा आटा छिड़क लेंगे हम, क्योंकि हमें इसकी एक बड़ी रोटी बना के तैयार करनी है। तो बस यहाँ पे इसको बेल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए रेसिपी को। आप लोग रेसिपी देख लेते हो लेकिन लाइक नहीं करते, तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक कर दीजिए। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने पूरी बड़ी रोटी बना के तैयार कर ली है और अभी चारों तरफ से मैं इसको बिल्कुल अच्छे से कट कर लूँगी, जिससे हमें एक अच्छी सी शेप मिल जाए। तो यहाँ पे रोटी हमने जैसे रोटी बनाते हैं उससे भी ज़्यादा पतला रखा है इसको, जिससे चिप्स हमारे अच्छे से क्रिस्पी और कुरकुरे बने। तो ये देखिए इसको मैं बाद अभी आटे में दोबारा से फिर से आटा जो हम बनाएंगे उसमें इसको मिक्स कर लूँगी आटे को, और एक अच्छी सी शेप हमने निकाल ली है। ये देखिए, तो अभी मैं कांटे की मदद से इसमें होल कर दूँगी, छोटे-छोटे छेद कर दूँगी, जिससे जब हम चिप्स को फ्राई करेंगे तो ये फूलेंगे नहीं। तो इसीलिए ये छेद करना इसमें बहुत ज़रूरी है। तो ये देखिए फॉर्क से इसमें सारे, सारी रोटी के ऊपर अच्छे से होल कर देने हैं। तो अभी चाकू से हम इसको कट कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से जैसे भी आप बनाना पसंद करते हो, छोटे चिप्स बड़े चिप्स, तो उतने आप इसमें से पीस कर लीजिए। तो मैं यानी यहाँ पे तीन पीस कर लिए हैं। ये देखिए एकदम बाज़ार जैसे क्रिस्पी चिप्स बना के तैयार करेंगे हम। तो ये देखिए मैंने एक के ऊपर एक रख ली है। ये देखिए आप दो रख के तीन रख के कट कर सकते हो। तो ये देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे इस तरह से ट्रायंगल शेप में मैं इसको कट करूँगी। यहाँ पे चिप्स निकालेंगे हम। आपने बाज़ार में इसी शेप के ये चिप्स देखे होंगे। तो ये देखिए इस तरह से बस मैं ये कट कर लूँगी और बहुत ही बढ़िया से यहाँ पे हमें चिप्स बन के हमारे तैयार हो जाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैं इसको अभी अलग-अलग कर लूँगी। ये देखिए आप दो दो तीन तीन चार चार एक साथ रख के इस तरह से कट कर लीजिए, तो ये जल्दी से हो जाता है काम। एक एक करने में थोड़ा टाइम लगता है। तो कितने बढ़िया से एकदम बाज़ार जैसे चिप्स बन के तैयार हुए हैं। ये देखिए अगर आप दो दो एक साथ कट नहीं करना चाहते तो आप एक एक भी कट कर सकते हो। तो ये देखिए, अभी मैं इसको प्लेट में रख लूँगी। सारे यहाँ पे हम बना बना के प्लेट में रखते जाएंगे। तो ये देखिए, मैं यहाँ पे सिंगल ही कट कर रही हूँ, तो आप इस तरह से भी कट कर सकते हो, एक एक भी। ज़रूरी नहीं है कि दो दो तीन तीन कट करो एक साथ। तो बस सारे मैंने ये देखिए यहाँ पे बना के तैयार कर लिए हैं एक बार। तो अभी हमें इसको बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, फ्राई करने में एकदम हम जल्दी जल्दी डाल के और एकदम से फ्राई कर लेंगे। तो अभी गैस के ऊपर एक पैन रख दिया है, उसमें डाल दिया है मैंने यहाँ पे तेल। तो तेल अच्छा थोड़ा गर्म होना चाहिए, तभी हम इसको चिप्स को फ्राई करेंगे। तो अभी मैं एक चिप्स डाल के देख लेती हूँ कि यहाँ पे तेल हमारा गर्म हुआ या नहीं। तो ये देखिए तेल यहाँ पे हमारा काफ़ी गर्म हो चुका है। तो बस अभी यहाँ पे थोड़ा सा हम गैस का फ्लेम अभी मीडियम कर देंगे इसको फ्राई करते हुए, क्योंकि अगर जल्दी से फ्राई हो जाएंगे तो ये एकदम क्रिस्पी कुरकुरे नहीं बनेंगे। तो थोड़ा सा गैस का फ्लेम यहाँ पे हमें मीडियम कर लेना है। और मैं काफ़ी सारे एक साथ डाल रही हूँ, जितने भी इसमें आ जाएंगे। ये चिपकते नहीं हैं बिल्कुल भी एक दूसरे के साथ में तेल में जाके। तो बस इस तरह से ये देखिए हम इसको चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। और इसको फ्राई करने में बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, दो तीन मिनट में ही ये बहुत जल्दी से फ्राई हो जाते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया से एकदम बाज़ार जैसे क्रिस्पी चिप्स बन के तैयार होंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को फिर से एक बार याद दिला देती हूँ कि अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ रेसिपी को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये देखिए बढ़िया से क्रिस्पी हो चुके हैं चिप्स हमारे। तो अभी इसको बाहर निकाल लेती हूँ मैं। तो इससे ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना है, बस इसी तरह का कलर लाना है। तो अभी मैंने दूसरा बैच भी डाल दिया है, तो बहुत जल्दी से फ्राई हो जाते हैं। ये भी देखिए यहाँ पे हमारे फ्राई हो चुके हैं, इसको भी मैं बाहर निकाल लेती हूँ। तो सारे चिप्स यहाँ पे हमने बना के तैयार कर लिए हैं। अभी इसके लिए हम बनाएंगे एक बहुत ही चटपटा सा बढ़िया सा मसाला इसके ऊपर डालने के लिए। तो आधा चम्मच यहाँ पे मैंने ले लिया काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच नमक, एक चम्मच यहाँ पे ले लिया है हमने धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, साथ में ले लिया है यहाँ पे एक चम्मच भर के चाट मसाला, एक चम्मच लूँगी मैं यहाँ पे अमचूर पाउडर, साथ में मैंने ले लिया है थोड़ा सा यहाँ पे भुने हुए ज़ीरे का पाउडर। तो ये सारे चटपटे से मसाले हम एक साथ इसमें मिक्स कर लेंगे और इसके ऊपर से डालेंगे। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया से चिप्स बन के तैयार होंगे, बाज़ार से भी ज़्यादा चटपटे बनेंगे ये चिप्स हमारे। तो यहाँ पे दो तीन चम्मच भर के मैं इसके ऊपर डाल दूँगी और अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बाज़ार से भी ज़्यादा मसालेदार चटपटे कुरकुरे हमारे चिप्स बन के तैयार हुए हैं। आप इसको किसी एयर टाइट कंटेनर में भर के रख सकते हो और दो महीने तक भी ये चिप्स बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने हुए हैं। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आपको रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और ऐसी नई नई वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को भी क्लिक कर लें, जिससे मेरी वीडियो के आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।